क्रिकेटर शेनवान का निधन हो गया है बड़ी खबर खेल जगत से जुड़ी हुई चेनवान के फैंस के लिए ये बुरी खबर क्रिकेट जगत के लिए एक बड़ा सद्मा ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर शेनवान का निधन हुआ है पूर्व ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर श शेनवान उनका निधन हो गया है अपनी अच्छी गिंद बाजी के लिए वो जाने जाते रहे हैं हमेशा हार्ट अटेक उनको हुआ और रिदय कती रुपने से निधन हुआ क्रिकेटर ऑस्ट्रेलिया के शेनवान का क्रिकेट जगत के लिए ये एक शॉकिंग खबर आई है ब बड़ी खबर और दुखत खबर इस समय की खेल जगत से जुड़ी हुई हम आपको बता रहे हैं 52 साल की उम्र में शेनवान का निधन हुआ अपनी गेंद बाजी के लिए जाने जाते थे अपनी बले बाजी के लिए जाने जाते थे शांदार खिलाडी क्रिकेट के तो क्रि सब्सक्राइब बहुती दुखत खबर है किसी को मीदी नहीं कि ऐसा भी हो सकता है शेनवान की मना रहे तैंट में वहां एक विला भी उतकरिदा था वही को सामय में ये गटना गटी है और उनको वहां के जो लोग है उनके वां में जो काम करते हैं उनको सेंसलिस हालत में प पुष्टी भी की गई देखिए पिछले साल ऐसा ही हुआ था टीन जोन्स के ताज़वी और इस बार बहुत ही खराब खबर बहुत ही दुखत खबर पूरी जी क्रिकेट दुनिया है सद्वे में कुंतल चक्रवर्टी शेन वान अपनी अच्छी गेन बाजी के लिए बले बाजी के लिए शांदार खिलाडी के रूप में जाने जाते रहे हैं हमेशा हमेशा और इस तरीके से हार्ड अटेक होने से निधन होना वाकई बहुत दुखाद है और अपनी फिटनेस के लिए भी ह उन्होंने एक web series भी उन्होंने बनाया था और उसमें शेन वान ने कहा था कि बॉल जैसे ही हाथ में आता है जद दिया जाता है कप्तान जब गेन बाजी करने के लिए मुझे बुलाते हैं मुझे लगता है कि हर गेन में मैं अलग कुछ कर सकता हूं और शेन वान जो है वो एक आर्ट के रूप में अप प्तावित कर दिया था जिस तरह से उनको आप कह सकते हैं गेन बाजी को उन्होंने अलग परीभाशा दी और अपन सारे रिकॉड टेस्ट क्रिकेट में आप देखे सारे रिकॉड उन्होंने तोड़ी रिया था जिसको बाद में मुझे मुली लेकिन जिस तरह से जिस लेवल पर उन्होंने पिन गेंदवाजी को लेकर गये और चाहे वो दुनिया के ताबर तोड जो बल्लेवाज है सचिं टेंदूल फो प्रायन ला रहा हो उस समय के जो दिकज बल्लेवाज है तभी को परेशान किया आपने आपने इस पिन अचानक निदन की दुखत खबर मिली क्रिकेट फैंस के लिए एक बहुत बड़ा सदमा बिल्कुल जी मैं तो बिल्कुल सुन हो गया हूं मुझे एकदम से समझ नहीं आ रहा है कि क्या है क्योंकि अभी तो युवा बाने जा रहा है आजकल की जो पचास साल के मुझे लगत ABP News आपको रखे आगे